प्यारे विद्यार्थियों, MP board ने आपके 2021-22 का जो मॉडल पेपर जारी किया है उसके हिंदी का solution देख रहे हैं। इससे पहले मैंने आपको ENGLISH का solution दे दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन पेपर के solution को, और वीडियो को अंत तक देखना ताकि आपको pdf का जब पासवर्ड बताऊँ तो आप उसको डाउनलोड करने के लिए उसको देख पाओ या उसको नोट कर पाओ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, भक्तिन भक्तिन सेवक धर्म में स्पर्धा करती थी, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा स हनुमान। उसके बाद में दूसरा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया चौके के गीले होने का भावार्थ क्या है, तो वातावरण में नमी जो है इसका आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है सिल्वर वेडिंग से अभिप्राय क्या है, तो इसका अभिप्राय है रजत जयंती। नेक्स्ट क्वेश्चन है विज्ञान के क्षेत्र में काम कर रही भारत की संस्थाएँ पाँच है, स ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में है यहाँ पे विभावानुभाव या विचारी संयोगात रस निष्पत्ति, यह परिभाषा जो है आचार्य भरत मुनि की है, तो बी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में टेढ़ी खीर मुहावरे का अर्थ जो है कठिन कार्य है, सभी को पता होगा। रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, इसमें पूछा गया है शिरीष का पेड़ अपना रस खाली स्थान से खींचता है, तो वो वायुमंडल से खींचता है। उसके बाद में बगुलों के पंख के रचनाकार जो है वो कौन है, तो उमाशंकर जोशी हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया है कूटीकरण को खाली स्थान भी कहते हैं, तो इसको एनकोडिंग भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आनंदा की पाठशाला खाली स्थान से लगती थी, तो ये ग्यारह बजे से लगती थी। उसके बाद में अच्छे विद्यार्थी परिश्रमी होते हैं, यह खाली स्थान वाक्य है, तो ये साधारण वाक्य है। पद पद मिश्रित वाक्य काव्य खाली स्थान कहलाता है, तो ये चंपू काव्य कहलाता है। उसके बाद में नेक्स्ट है आधुनिक काल के जनक खाली स्थान को माना जाता है, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। उसके बाद में जोड़ियों का मिलान करना है आपको, तो पहलवान की ढोलक से मिलाना है आपको, यहाँ पे आ जाएगा फंडीश्वर नाथ रेणु। उसके बाद में नेक्स्ट जो है हरिवंश राय बच्चन को मिलाना है आपको, तो आत्म परिचय से हो जाएगा इसका मैच। इसके बाद में अतीत के पाँव थर्ड ऑप्शन को मिलाना है, तो ये आपका हो जाएगा यात्रा वृत्तांत छह ऑप्शन से। इसके बाद में हिंदी भाषा की जो लिपि है वो देवनागरी लिपि है, तो यहाँ पे ख ऑप्शन से इसको मिला दोगे। शब्द गुण जो है इसको आप मिलाओगे तो ये है आपका शब्द गुण जो पाँचवें नंबर को यहाँ पे निका मिलाओगे माधुर्य ओज और प्रसाद से। उसके बाद में आपका समाचार लेखन के जो है छः ककार होते हैं, का ऑप्शन से मिला दोगे। तो इस तरह से ये आपका कंप्लीट solution हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं चार नंबर। निम्न प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य एक पंक्ति में देना है। तो राजभाषा से आप क्या समझते हैं, वह भाषा जो देश के राजकीय कार्यों के लिए प्रयोग की जाती है राजभाषा कहलाती है। उसके बाद कवि का पहला उपकरण क्या है, तो वो सॉरी कवि नहीं, कविता का पहला उपकरण क्या है, तो उसको हम बोलते हैं शब्द। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे, इसमें पूछा गया आपसे यशोधर बाबू ने मैट्रिक की परीक्षा किस स्कूल से पास की थी, तो अल्मोड़ा के रमजे स्कूल से पास की थी, रेजमे रेमजे स्कूल से पास की थी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है मैं पढ़ लिख कर वकील बनूँगा, अछूतों के लिए कानून बनाऊँगा और छुआछूत को ख़त्म करूँगा, ये किसका कथन है, तो ये भीमराव अंबेडकर का कथन है। उसके बाद नेक्स्ट पांचवा जो क्वेश्चन है कवि कविता पंख लगाकर कहाँ कहाँ उड़ सकती है, तो कविता पंख लगाकर मानव के आंतरिक और बाह्य रूप में उड़ान भर सकती है।
और वह एक घर से दूसरे घर तक उड़ सकती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा ने लुटन से क्या कहा? तो राजा साहब ने लुटन को दस रुपये का नोट दिया और उसकी हिम्मत की प्रशंसा की तथा मेला देख करके घर जाने की नसीहत दी। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन इसमें महाकाव्य में किन किन रसों की प्रधानता होती है आपको बताना है। तो इसमें शांत रस, वीर वीर रस और श्रृंगार रस, तीनों रस में से किसी एक रस की प्रधानता होती है। उसके बाद सत्य असत्य की जाँच करनी है, जिसमें आपका है क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को हम क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं, तो ये सत्य है। इसके बाद में सत शब्द शक्ति चार प्रकार की होती है, तो यह असत्य है, तीन प्रकार की होती है, अभिलक्षणा, लक्षणा और व्यंजना। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में पत्थर और तांबे का प्रयोग हुआ था, तो ये बिल्कुल सत्य वचन है। उसके बाद में नेक्स्ट है, लेखक का आशय यांत्रिक हस्त कौशल लेखन का आशय यांत्रिक हस्त कौशल होता है, तो यह सत्य है। इसके बाद में है आपका पाठ रुबैया एवं गजल में कवि ने स्वयं को देश पर निछावर करने के कर दिया है, तो यह सत्य है। इसके बाद में है मेरी कल्पना का आदर्श समाज पाठ के लेखक बाबा साहब भीमराव अंबेडकर है, तो वो भी सत्य है। अगले क्वेश्चन में है भक्तिन अपना वास्तविक नाम क्यों छुपाती थी? तो सभी को पता है भक्तिन का नाम वास्तविक नाम तो लक्ष्मी था, लेकिन वो गरीब थी और गरीब होने की वजह से उसका वास्तविक नाम जो है वो सूट नहीं करता था। वो उसके उसको उसको उसमें लज्जा भी आती थी, शर्म आती थी। निर्धन भक्तिन अपना असली नाम इसीलिए छुपाती थी कि वो हँसी का उपहार उपहास का पात्र ना बने, इसलिए वो अपना नाम छुपाती थी। सातवां जो क्वेश्चन है, बच्चे किस बात की आशा में नीड़ों से झाँक रहे थे? बच्चे नीड़ों से झाँक रहे थे, वो अपने माता पिता का इंतजार कर रहे थे ताकि वो लोग खाना लेके आएँ और उनकी जो पेट की आग शांत हो जाए, इसीलिए वो नीड़ों से झाँक रहे थे और नीड़ों से झाँकना उनकी प्रतीक्षा को दर्शाता है, ये यहाँ पे लिखा गया है। सेवा छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखना है या फिर भ्रांति अलंक भ्रम भ्रांतिमान अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित लिखना है। तो हमने भ्रांतिमान अलंकार की उदाहरण सहित परिभाषा लिखी है। जब किसी पद में किसी सादृश्य विशेष के कारण उपमेय यानी कि जिसकी तुलना की जाए और उपमान जिससे तुलना की जाए का भ्रम उत्पन्न होता है तो वहाँ भ्रांतिमान अलंकार होता है। कहने का तात्पर्य है कि जब किसी पदार्थ को देखकर हम उसके समान गुणों या विशेषताओं वाले किसी अन्य पदार्थ के रूप में मान लेते हैं, वहाँ भ्रांतिमान अलंकार माना जाता है। जब उपमेय को भूल कर भूल से उपमान समझ लिया जाता है तो वहाँ पे भ्रांतिमान अलंकार आ जाता है। अगर हम इसका एग्जाम्पल से समझे तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। जैसे अंधेरे में किसी रस्सी को आप देख करके कीड़ा या सांप समझ लेते हैं तो वहाँ पर आपका भ्रांतिमान अलंकार उपयुक्त हो जाता है। इसी तरह से ओस ओस बिंदु चुग रही हंसनी मोती उसको जान, तो हंसनी जो है ओस की बूंदों को चुगती है मोती जान करके, तो यहाँ पर वो भी बताया गया है। तो इसमें भी भ्रांतिमान अलंकार है क्योंकि हंसनी मोती समझ करके ओस की बूंदों को चुग रही है, जबकि वो एक्चुअली में पानी के बूंद है। उसके बाद निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ आपको बताना है। उल्लू सीधा करना यानी कि अपना काम निकालना, वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। अपना उल्लू सीधा करने के लिए लोग अपने मित्रों को भी धोखा देने से नहीं चूकते। खाक छानना का मतलब होता है दर दर भटकना या मारा मारा फिरना, इसका वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। वक्त की वक्त की बात है, कभी सुरेश या रमेश जो भी आप नाम लिखना चाहें, कारों से सफर करता था, आज वो खाक छान रहा है। इसके बाद में अथवा बात करें तो अथवा में आपका आया है निम्न वाक्यों को शुद्ध करना है।
तो शोक है कि तुम घायल हो गए। शोक जो है एक स्पेशल वर्ड है, ये हर जगह पे यूज़ नहीं होता है, घायल के साथ तो कदापि यूज़ नहीं होगा। तो घायल में आपका हो जाएगा दुख है कि तुम घायल हो गए। और इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया घर में चाय केवल नाम मात्र को बची है, तो को की जगह ही बचेगी, आ जाएगा यहाँ पे चाय, घर में चाय केवल नाम मात्र ही बची है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, कहानी और उपन्यास में कोई दो अंतर बताना है या फिर नाटक एकांकी में अंतर आपको बताने हैं दो। तो हमने कहानी उपन्यास का बताया, कहानी छोटी होती है, उपन्यास बड़ा होता है, और कहानी में कथानक हो भी सकता है और नहीं भी, लेकिन उपन्यास में कथानक होना अनिवार्य होता है। इसके बाद में संचारी भाव किसे कहते हैं कि नहीं, इन चार संचारी भावों के नाम लिखने हैं। अथवा में है व्यंजना शब्द शक्ति की परिभाषा उदाहरण सहित आपको बतानी है। तो संचारी भाव जो है यहाँ पे हमने बताया है संचारी भाव में क्या होता है, स्थायी भाव को पुष्ट करने के लिए जो भाव उत्पन्न होकर पुनः लुप्त हो जाते हैं उन्हें संचारी भाव कहते हैं। इनकी संख्या तैंतीस मानी जाती है। निर्वेद, शंका, ग्लानि, हर्ष, आवेग, ये सारे के सारे संचारी भाव हैं जिनको हमें एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पे मतलब यहाँ पे बताना था कि चार संचारी भाव बताइए, तो यहाँ पे हमने नाम लिख दिए। इसके बाद में नेक्स्ट जो बारह नंबर क्वेश्चन है, जूझ कहानी के आधार पर बताइए कि लेखक की माँ ने पाठशाला जाने में क्या सहायता की। और अथवा में है यहाँ पर यहाँ पे मोहनजोदड़ो के घरों की कोई दो विशेषताएं आपको बतानी है। तो यहाँ पे हम कहानी के हिसाब से बताएंगे। एक दिन कंडे थापते समय लेखक ने माँ से अपनी पढ़ाई के विषय में इच्छा प्रकट की। फिर माँ व लेखक दोनों रातों रात को दत्ताजी के दत्ताजी राव देसाई के घर गए। माँ ने दत्ताजी राव को लेखक की इच्छा बता दी, यानी उसकी पढ़ने की इच्छा बता दी, और पिताजी के गलत कार्यों के विषय में भी बता दिया। यह भी कहा कि पिताजी को उन दोनों के यहाँ आने की बात मत बताना। दत्ताजी राव ने पिताजी को बुला करके फटकार लगाई और कहा कि कल से तुम्हारा बेटा स्कूल जाएगा, बाकी समय खेती का काम भी करेगा। इस बात से पिताजी सहमत हो गए तथा लेखक खेत का काम करने के बाद पाठशाला भी जाने लगा। इस प्रकार माँ ने, लेखक की माँ ने लेखक की पाठशाला जाने में सहायता की। उसके बाद में फीचर लेखन से क्या क्या आशय है अथवा में बिंब क्या है और कविता में बिंब का क्या कार्य है, ये आपको बताना है। दोनों में से कोई एक। तो मैंने जो है फीचर लेखन को बताया है यहाँ पे। तो यहाँ पे है समकालीन घटना या किसी भी क्षेत्र विशेष की विशिष्ट जानकारी के चरित्र तथा मोहक विवरण को फीचर कहा जाता है। इसमें मनोरंजक ढंग से तथ्यों को प्रस्तुत किया जाता है। इसके संवादों में गहराई होती है। सुव्यवस्थित और सृजनात्मक और आत्मनिष्ठ लेखन है ये, जिसका उद्देश्य पाठकों को सूचना देना, शिक्षित करने के साथ मुख्य रूप से उनका मनोरंजन करना होता है। फीचर में विस्तार की अपेक्षा होती है। इसकी एक अलग ही शैली होती है। एक विषय पर लिखा गया फीचर प्रस्तुत विविधता के कारण अलग अलग अंदाज में प्रस्तुत करता है या होता है। इसमें भूत, वर्तमान और भविष्य का समावेश होता है। इसमें तथ्य, कथन और कल्पना का उपयोग किया जा सकता है। इसके बाद में भाव पल्लवन करना है। मुल्क बदल जाए वतन तो वतन होता है, भाव पल्लवन कीजिए। तो प्रस्तुत कथन में मिश्र जी ने विदेशों की धरती पर रहने वाले व्यक्ति का अपने देश के प्रति लगाव और प्यार को व्यक्त किया है।
और यहाँ पर जो है इसको हम जब अब इसका भाव पल्लवन कर रहे हैं तो यहाँ पे इस तरह से करेंगे, मुझे मेरे देश का एक व्यक्ति कराची की सैर कराने में सहायक हुआ। उसने मेरा मेरा इतना स्वागत किया कि मेरे हृदय तंत्री के तारों को झंझरित कर दिया। मेरी वायु यान से दूसरी उड़ान का समुचित प्रबंध कर दिया। जब लेखक ने उससे विदा मांगी तो उसके नेत्रों में आँसू छलकने लगे। उसने कहा कि अपना वतन तो अपना ही होता है। देशों के परिवर्तन से व्यक्ति अपने देश के प्रति अनुराग में तनिक भी कमी नहीं आती। ठीक है, इसके बाद में आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा जो क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, छायावाद की दो प्रवृत्तियाँ लिखते हुए छायावाद कवियों के नाम लिखने अथवा में प्रगतिवाद की प्रवृत्तियाँ लिख करके आपको उसको प्रवृत्ति प्रवृत्तिवाद कवियों के नाम लिखने हैं। तो यहाँ पर हमने अथवा वाला पार्ट किया है, प्रगतिवाद वाला। तो यहाँ पर जो है मानवतावाद का स्वर जो प्र, प्रगतिवाद की दो प्रवृत्तियों में है, एक मानवतावाद का स्वर और दूसरा नारी भावना। तो ये कवि मानवता की शक्ति में विश्वास रखते हैं, जो मानवतावाद का स्वर है इसमें। और प्रगतिवादी कवि कविताओं के माध्यम से मानवतावादी स्वर बिखेरता है। वह जाति पाति, वर्ग भेद, अर्थ भेद से मानव को मुक्त करके एक मंच पर देखना चाहता है। उसके बाद में आप नारी भावना भी इसका दूसरा जो प्रवृत्ति है वो लिख सकते हैं, जिसमें प्रगतिवाद कवियों का विश्वास है कि मजदूर और किसान की तरह साम्राज्यवादी समाज में नारी भी शोषित है। वह पुरुष की दास्त दास्त दास्ताजन्य लोह बंधनों में बंद है और वह आज अपना स्वरूप खोकर वासना की मूर्ति का मूर्त वासना की पूर्ति का उपकरण रह गई है। और हम इसके दो कवियों के नाम लिखेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा दो प्रति प्रगतिवाद कवि जो है सुमित्रा नंदन पंत और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में जो है आपसे पूछा गया है सोलह नंबर, इसमें फणीश्वर नाथ रेणु अथवा हजारी प्रसाद द्विवेदी की निम्न बिंदुओं के आधार पर आपको साहित्यिक परिचय देना है, जिसमें रचनाएँ बतानी है दो और भाषा शैली। तो सबसे पहले परिचय बता देते हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जाने माने श्रेष्ठ समालोचक, निबंधकार, उपन्यासकार और निष्ठावान और आदर्श अध्यापक थे। रचनाएँ की बात करें तो आचार्य द्विवेदी जी ने साहित्य की विविध विविधता, विविध विविधा विधाओं पर अपनी लेखनी चलाई और उनकी निम्न रचनाएँ हैं, जैसे आलोचनाओं में उन्होंने सुर साहित्य, कबीर और सूरदास और उनका काव्य के ऊपर करा है। और उपन्यास की बात करें तो चारुचंद्र लेख, बाण भट्ट की आत्मकथा तथा पुनर्वा, ये सारी उन्होंने लिखी हैं। इसके बाद में भाषा की बात करें तो द्विवेदी जी की भाषा शैली की अपनी एक विशेषता है। अपने आ, अपने अपनी रचनाओं में, यानी कि आपने अपनी रचनाओं में प्रसंगानुकूल, उपयुक्त तथा सटीक भाषा का प्रयोग किया है। भाषा के अंतर्गत सरल, तद तद तद्भव और प्रधान तथा उर्दू संस्कृत शब्दों का प्रयोग किया है। वे अपनी बात को स्वाभाविक रूप से अभिव्यक्त करने में सक्षम थे। बोलचाल की भाषा उनकी सरल तथा स्पष्ट है। इसी भाषा को द्विवेदी जी ने अपनी कृतियों में वरीयता प्रदान की है। और शैली में बात करें तो द्विवेदी जी की शैली कहानियों, उपन्यासों में विस्तृत है।
जिनकी भाषा अपनी एक विशेषता है, जैसे कि विशेषताओं में गणवेश गण गवेषणात्मक शैली है और आत्मपरक शैली है, सूत्रात्मक शैली है, विचारात्मक शैली है, वर्णात्मक शैली है, व्यंग्यात्मक शैली, भावनात्मक शैली आदि है। इसके बाद में आपका सत्रह नंबर क्वेश्चन है, कुंवर नारायण अथवा रघुवीर सहाय के काव्यगत विशेषताएं बतानी है, जिन पे दो बिंदु दे रखी है, एक रचनाएं बतानी है और भावपक्ष कलापक्ष बताना है। तो कुंवर नारायण की काव्यगत विशेषताओं की बात करें तो कवि ने कविता को अपने सृजन क्रम में हमेशा प्राथमिकता दी है। उनकी कविता में संयम, परिष्कार और साफ सुथरापन है। उसके बाद में कुंवर जी नारायण नगरीय संवेदना के कवि हैं, परंतु व्यक्तिक और सामाजिक तनाव का उभार इनकी रचनाओं में सामने आता है। इनकी रचनाएं नोकझोंक, हिंसा हिंसा, सुलझाव उलझाव से सहमे हुए एक संवेदनशील मन के सोच विचार आदि रूपों में पढ़ी जा सकती हैं। भाषा शैली की बात करें तो भाषा और विषय की विविधता इनकी कविताओं के विशेष गुण माने जाते हैं। इनमें इनमें यथार्थ का खुदरापन भी मिलता है और उसका सहज सौंदर्य भी। सीधी घोषणाएं और फैसले इनकी कविताओं में नहीं मिलते, क्योंकि जीवन को मुकम्मल तौर पर समझने वाला खुलापन इनके कवि स्वभाव की मूल विशेषता है। और कुंवर नारायण की रचनाओं के नाम हम लिखें तो चक्रव्यूह और तीसरा सप्तक जो है ये लिख सकते हैं। इसके बाद अठारह नंबर जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे आधुनिक भारत इस शीर्षक पर एक अनुच्छेद लिखना है अथवा में जनसंख्या समस्या इस शीर्षक पर डॉक्टर और नागरिक का एक जो है संवाद लिखना है। तो हमने यहाँ पे आधुनिक भारत भारत शीर्षक का अनुच्छेद लिखा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये पूरा का पूरा जो है लिखा हुआ, आप इसको पूरा नोट कर लें, एक साथ में पूरा पैराग्राफ दिखा दिया मैंने, यह अनुच्छेद आप इसको नोट कर लेंगे, ठीक है। इसको पढ़ने से आप आसानी से इसको याद कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें क्या पूछा गया आपका उन्नीस नंबर में, उन्नीस नंबर में यहाँ पे अपठित बोध है, गद्यांश है, इसको पढ़ने के बाद प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पे जो प्रश्न है इस कविता का या इस गद्यांश का उचित शीर्षक जो है संस्कृति का महत्व हो जाएगा। इसके बाद में निष्प्राण पत्थर को कैसे जीवंत बनाया जा सकता है, इस यहाँ पे दी गई लाइनों के हिसाब से बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा संस्कृति एक कलाकार की भांति अपनी संवेदना जगाकर वह जीवन को कलात्मक आकार देकर एक निष्प्राण पत्थर को जीवंत बना सकती है। और तीसरा क्वेश्चन पूछा, व्यक्तित्व में विशेषताएं कब अर्थपूर्ण समझी जाती हैं? तो व्यक्तित्व की विशेषताएं साध्य और साधन दोनों ही रूपों में अर्थपूर्ण समझी जाती हैं। इसके बाद में नेक्स्ट जो है अथवा है, इसमें एक छोटी सी कविता दे रखी है। इस कविता को पढ़ने के बाद में आपको इसके दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो या तो आप ये करें या अथवा वाला ये पार्ट करें। तो मैंने ऊपर वाला पार्ट करा दिया, आप नीचे वाला चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद बीस नंबर जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे निम्नलिखित पद्यांश को पढ़ने के बाद में संदर्भ सहित प्रसंग सहित व्याख्या करनी है इसकी। यहाँ पे दो हैं और दोनों में से कोई एक करना है। तो हमने अथवा वाला पार्ट किया है। अथवा वाला पार्ट जो है मैं निज रोदन वाला है, तो इसको करा हमने। तो संदर्भ तथा प्रसंग है। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक में संकलित कवि हरिवंश राय बच्चन की कविता आत्म परिचय से लिया गया है।
कवि परस्पर विरोधी कथनों के द्वारा अपनी मनोभावनाओं से परिचित करा रहा है, यानी कि कवि क्या है, अपनी मनोभावनाएँ यहाँ प्रकट कर रहा है। व्याख्या क्या है, कवि इस कविता में कह चुका है कि वह किसी अज्ञात प्रिय की याद अपने हृदय में छिपाए जी रहा है। उसे प्रियतम के वियोग में व्याकुल कवि का हृदय जब रोता है तब उसका वह रुदन कवि के गीतों के रूप में सबके सामने प्रकट हो जाता है। कवि के ये गीत सुनने में शीतल और मधुर होते हैं, किंतु इनके भीतर उसकी विरह व्यथा भी अलग दहकती रहती है। कवि फिर भी अपने खंडहर जैसे जीवन से संतुष्ट है। वह अपने इस जीवन के सामने राजभवनों के सुखों को भी तुच्छ समझता है। वह प्रिय की स्मृतियों से जुड़े और भग्न भवन जैसे जीवन को संतुष्ट भाव से जिए जा रहा है। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट। यहाँ पे ये गद्यांश दिया हुआ है। इस गद्यांश, दोनों गद्यांश में से कोई एक गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो यहाँ पे हमने ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें हमने किया है जो आपका बाजार दर्शन वाला है इसको किया हमने, ठीक है, जिसमें बाजार दर्शन है उसका किया है, यानी कि ये वाला अथवा वाला पार्ट किया हमने, ये वाला, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। अथवा वाले पार्ट का संदर्भ सहित प्रसंग क्या है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक सृजन से संकलित बाजार दर्शन शीर्षक विचारात्मक निबंध से उद्धत है, या फिर हम बोल सकते हैं बाजार दर्शन से लिया गया है। इसके लेखक जैनेन्द्र कुमार हैं। लेखक के पड़ोस में एक सज्जन रहते हैं, वह चूरन बेचते हैं तथा भगत जी के नाम से प्रसिद्ध हैं। चूरन बेचने वाले जो भगत जी पर बाजार का जादू नहीं चलता है। व्याख्या की तरह से हम व्याख्या हम कर सकते हैं। लेखक कहता है कि उसको यह पता नहीं कि चूरन वाले वे सीधे सरल भगत जी कुछ पढ़े लिखे हैं या नहीं, ज्ञान की बड़ी बड़ी बातें तो उनको पता नहीं होंगी, मतलब ये सोचना है। बड़ी बड़ी बातें जानने वाला वाले लेखक तथा पाठक की दृष्टि में चूरन वाला भगत एक मामूली आदमी है। लेखक स्वयं को पाठकों की तरह ही विद्वान के स्तर का व्यक्ति मानता है, लेकिन वह यह मानने को तैयार नहीं कि उस मामूली आदमी भगत को वह प्राप्त है जो लेखक के स्तर के लोगों में से बहुत कम लोगों को प्राप्त है। भगत पर बाजार के आकर्षण का प्रभाव नहीं होता। बाजार में चीज़ें सजी रहती हैं पर भगत को वे खरीदारी करने के लिए लालायित नहीं करती हैं। उसका मन उसको लेने के लिए नहीं ललचता। पैसा स्वयं उससे निवेदन करता है, यानी भगत से पैसा बोलता है। वह उसके पास आना चाहता है परंतु भगत उसको लेना नहीं चाहता। पैसा सहग्र निवेदन भी उसको द्रवित नहीं कर पाता। पैसे का सहग्र निवेदन भी जो है भगत को द्रवित नहीं कर पाता, यानी पिघला नहीं पाता। वह उसको विनम्रता निर्ममता पूर्वक अस्वीकार कर देता है, यानी कि भगत जो है उसको निर्ममता पूर्वक, यानी कि उसको कोई दया नहीं है पैसे के चक्कर में। और मैं बड़ा सकता, शक्तिशाली हूँ, मैं अत्यंत आकर्षक हूँ, पैसे का ये घमंड जो है उसकी दृढ़ता के आगे टूट जाता है। ये पैसा बोल रहा है कि मैं शक्तिशाली हूँ, आकर्षक हूँ, लेकिन भगत के आगे इस पैसे का घमंड टूट जाता है। वो व्याकुल होकर रोता है। ऐसे दृढ़ मनुष्य के सामने धन की व्यंग शक्ति प्रभावहीन ही रहती है, वह निस्तेज होकर लज्जित हो जाता है। विशेष लिखना चाहें तो विशेष लिख सकते हैं इसमें। भगत जी के लिए बाजार का महत्व इतना ही है कि वहाँ अपने ज़रूरत के सामान जो वो खरीदता है उसमें प्रदर्शित चीज़ों से उसका कोई लेना देना नहीं, वो उसके लिए बेकार है। भगत भगत जी संग्रह के लिए नहीं, केवल आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए धन कमाना पसंद करता है और धन का लालच उसमें बिल्कुल नहीं है। खूब पढ़े लिखे लोगों में भी भगत जी जैसे गुण नहीं होते हैं और भाषा जो है सहज, विषयानुकूल तथा प्रभावपूर्ण है और शैली जो है वर्णनात्मक और विचारात्मक है। इसके बाद 22 नंबर जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं तो इसमें पूछा गया आपसे उत्तर पुस्तिका के मूल्यांकन के हेतु यानी पूर्ण मूल्यांकन रीचेकिंग के लिए सचिव माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल को आवेदन पत्र लिखना है अथवा मैं अपने मित्र को हायर सेकेंडरी की बारहवीं परीक्षा में प्रथम श्रेणी होने पर आपको बधाई पत्र लिखना है। तो यहाँ पर इसका आंसर है सेवा में सचिव माध्यमिक शिक्षा मंडल और यहाँ पर उत्तर पुस्तिका के विषय जो आप लिखोगे उत्तर पुस्तिका के मूल्यांकन हेतु, तो हमने मूल्यांकन वाला करा है। महोदय सविनय निवेदन है कि मैं, मैंने हाल ही में राज्य के उच्चतर माध्यमिक विद्यालय भोपाल से कक्षा दसवीं की परीक्षा अनुक्रमांक 30708 के साथ अच्छे अंकों से उत्तीर्ण की है, किंतु अंग्रेजी विषय में आशानुरूप अंक न आने के कारण मैं प्रथम श्रेणी नहीं पा सका हूँ। मेरी अंग्रेजी की परीक्षा काफ़ी अच्छी हुई थी और मैंने शत प्रतिशत प्रश्न हल किए थे। मेरे आकलन के अनुसार मेरे कम से कम नब्बे से पचानवे अंक आने चाहिए, जबकि आए मात्र बयालीस है। अतः श्रीमान जी से विनम्र प्रार्थना है कि वे प्रार्थी की अंग्रेजी विषय की उत्तर पुस्तिका खुलवाने और उसका पूर्ण मूल्यांकन करवाने की व्यवस्था करें। आपकी अति कृपा होगी। जो भी नाम है आप यहाँ पे लिख देंगे और अपना एड्रेस लिख देंगे। उसके बाद में नीचे जो है आपका तेईस नंबर क्वेश्चन, इसमें हम बात करते हैं किसी एक विषय पे 120 शब्दों में आपको निबंध लिखना है, ठीक है। यहाँ पर जो है कोरोना लक्षण एवं उपचार है, स्वच्छ भारत अभियान है और जीवन में कंप्यूटर की आवश्यकता है और उत्तम विद्यार्थी और उन्नत राष्ट्र है और उसके बाद में बालिका शिक्षा का महत्व है। पासवर्ड जरूर नोट कर लीजिए। पासवर्ड जो है आपका है बारह इकतीस जीरो छः, बारह इकतीस जीरो छः। यहाँ पर आपका है बालिका शिक्षा महत्व। तो बालिका शिक्षा महत्व के बारे में हमने लिखा है। यहाँ पे है लड़कियाँ निसंदेह हमारे समाज का एक अनिवार्य हिस्सा है। लड़कियों की उपस्थिति के बिना कोई भी समाज या संस्कृति आगे नहीं बढ़ सकती। कुछ साल पहले तक भारत और कई अन्य अविकसित और विकासशील देशों में लोग सोचते थे कि लड़कियों को घर के बाहर जो है घर पर ही रहना चाहिए, घर के बाहर नहीं जाना चाहिए और खाना बनाना चाहिए, बच्चों और बुजुर्गों की देखभाल करना चाहिए। लेकिन अब मानसिकता बदल गई है। भारत में लड़कियाँ अपने माता पिता का नाम जो है रोशन कर रही हैं और वो खेल, शिक्षा, राजनीति आदि जैसे हर क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं। यह केवल लड़कियों की शिक्षा को प्रोत्साहित करने के माध्यम से संभव हो सका है। शिक्षा ही एकमात्र हथियार है जो लड़कियों को सशक्त बना सकता है और परिणाम स्वरूप समाज को मजबूत भी कर सकता है। यह देखना अच्छा है कि आधुनिक युग लड़कियों के प्रति अपना दृष्टिकोण बदल रहा है और उन्हें अपनी क्षमता साबित करने के सभी के लिए सभी का समर्थन दे रहा है। दृष्टिकोण के इस परिवर्तन में लैंगिक समानता का एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको मज़ा आया होगा। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब तो आपने कर ही लिया होगा। आप चैनल का नाम जानते हो और सभी सब्जेक्ट के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist ज़रूर देख लीजिए अपना। आपके class की जो playlist है उसको ज़रूर देखें और अपने किसी भी एग्जाम के papers जो आपके 2021-22 से संबंधित हैं, जो अर्धवार्षिक है या फिर आपके जो प्री बोर्ड एग्जाम पेपर हो रहे हैं, प्री बोर्ड एग्जाम पेपर हो, अर्धवार्षिक हो या जो वार्षिक परीक्षाएं होंगी, उनके papers को आप व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पे। और इस नंबर पे और कोई अन्य मैसेज, कॉल या कुछ भी ना करें, आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। केवल और केवल ये आपके papers को सॉल्व करने के लिए नंबर है जिस पे आप क्वेश्चन पेपर सेंड करके आपके सॉल्यूशंस पा सकते हैं। सॉल्यूशंस बनाने में थोड़ा आगे पीछे समय लग सकता है, लेकिन सॉल्यूशंस आपको मिल जाएंगे। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प हुई होगी और आने वाले समय में आपके और भी सब्जेक्ट्स अपलोड कर दिए जाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.